नमोग उद्या जैभीम साथियों हम इस वक्त एवला नासिक में हैं आध 13 अक्टूबर 2022 है यहीं पर बाबा सामने 13 अक्टूबर 1935 को बाबा सामने पर्तिक्या लिखी कसम खाई थी कि मेरा जनम हिंदू धर में जरून हुआ था लेकिन मरूंगा नहीं हिंदू बन करके और उ 12 अक्टूबर सन 1956 को बाबा सामने दिच्चा भूमनाक पूर में पर्तिक्या पूरा भी की और यहां पर देखी काफी संख्या में उपासक आये हैं दूर दराज से आये हैं अलग अलग जिलस आये हैं यहां पर हम दिखा रहे हैं आपको यहीं जगा है जो 13 अक्टूबर 1935 क दो बाबा सामने बहुत बड़ी प्रतिक्या ली थी उस प्रतिक्या को पूरा किये हैं यहां पर देखिए संप्ता सहीरिक दल के भी हैं और भी तमाम उपासक हैं हम इसकी पूरी ग्राउंड रिकोर्ट आपको दिखाएंगे इस हाल में बाबा साब के तमाम तस्वीर रखे किये है काए किया करांति चाम क्या कि यह यह लिए उसके बारे में घंचाकारी हमें यहां नहीं पर देखेंग मुपासका भी हैं हमारे सामने बपांत्रोCs कृंसर यहां कर्साशा को कृंवा सामने जो भी परतिक्या अपनी पूरी की थेरा अक्तूबर 1905 को हम यहां पर योला में हैं यहीं पर बाबा साम ने 13 अक्टूबर 1956 को बहुत बड़ी कसम खाई थी परतिग्या ली थी उस परतिग्या को 14 अक्टूबर को 1956 को बाबा साम ने पूरा भी किया था करीब 21 साल बाद और यहां पर देखे काफी धम उपासक दूर दराज से आये हैं यहां के कुछ धम उपासक से अ पासका से हम जानकारी भी लेते हैं यहां के जानकारी लेना चाहते है इस एला जो नासिक में पढ़ता है यहीं पर बाबा साम ने 13 अक्टूबर 1935 को बहुत बड़ी कसम खाई थी और उस कसम को 14 अक्टूबर 1956 को दिच्छा बूमनागपुर में बाबा साम ने पूरा भी किया तो इसके बारे में थोड़ा सामें जानकारी दीजिए और सबसे पहले आपका हमारे चैनल में स्वागत है आप लोग कहां साय हैं क्या नाम है और इसके बारे में जानकारी दीजिए जैभीम हम सब उपासब उपाशी का और यहां पे जो डाक्टर बावा साब ने जो संकल्पा किया कि मैं हिंदू धरम में पैदा हुआ लेकिन मरूंगा नहीं और उसके बाद में जो हुआ वह 14 अक्टमबर 56 को बावा साब ने जो संकल्पा किया था उसको पुरा किया और आप बोलिए और रिकार्डिंग और बस हो गया आप बोलिए सब मंते जी चाहा मिलेंगे नहीं अच्छा दो मिट्रोपा ना अच्छा तो वहीं रही है मेरा हाथ में है लेकिन मुर्चु मेरे हाथ में नहीं है इसलिए मैं क्या किया कि जन्म मुर्चु जन्म लेने के बाद जन्म तो मेरा हाथ में नहीं नहीं है लेकिन मुर्चु मेरे आत्म है जब मुर्चु से पहले उन्होंने 1156 में नाक्तुर दिख्षा भूमी में उन्होंने धर्मांतर दिख्षित किया यह उनका भावना संकलेट कर दिया